कैसे हो दोस्तों, उमीद करता हूँ आप सब सही होंगे आज मैं आपके सामने एक important वीडियो लेके आज चुका हूँ जिसमें कि मैं आपके important questions को address करने वालू मेरे पर बहुत से business owners आके मिलते हैं मुझे और मुझे आके पूछ दे कि सर मुझे मैं e-commerce चालूँ दरना चाहता हूँ मेरे पास एक बहुत अच्छा product है जिसकी market को में demand भी है अब आप मुझे ये बताओ, मुझे Amazon, Flipkart, Mintra, Misho, Nika इन marketplaces पे बेचना चाहिए या खुद की एक website launch करके Google और Facebook आड़ के थूँ बेचना चाहिए चिक है, मन्दब simple सी वाद है या मैं एक marketplace पे बेचू या मैं एक अपनी website पे बेचू तो मैं कहूँगा यार अपनी website पे बेचू marketplace पे उत्रा dependent मलत रहो अगर marketplace पे बेचना भी है तो उत्रा dependent मलत रहो कोशिश करो अपनी website से सेल निकान लिए आप कहेंगे यार ऐसा क्यों Amazon Flipkart से तो मैंने बहुत से लोगों को मिला हूँ जो कि बहुत अच्छी सेल कर रहे हैं जिनकी सेल यार लाकों में है तो आके दर में Amazon Flipkart पे rely क्यों नहीं करना चाहिए Amazon Flipkart ही नहीं क्यों नहीं करना चाहिए देखो एक चीज़ समझो कुछ कारण है जिसकी वज़े से मैं ऐसा कह रहा हूँ पहला कारण Amazon Flipkart मिंत्रा मीशो या कोई भी ऐसा platform आप जो देख रहे हो marketplace अगर आप देख रहे हो उनकी commissions heavy होती है 20-20% commission होती है यानि कि अगर 100 रुपे का product है न कोई Amazon पे 20 रुपे तो Amazon की जा रहे है तो पहली बात है commission बहुत ज़्यादा heavy है इन marketplace की तो commissions के कारण मैं हमेशा बोलता हूँ इनको prefer मत करूँ दूसरा इंपोर्टन उटा रहे हैं advertising अगर आपको इन platform से अपने product को अपनी जो paid advertising होती है Amazon के अंदर भी Amazon ads चलती है उनी को top भी निखाएगा तो यानि कि आप देख तो आप 20% भी दे रहे हो उपर से आपको advertising अगर Amazon पर top भी आपको पैसे देने पड़ेंगे तो मतलब आप यह लगा लो 31% तो सिर्फो सिर्फ आपका commissions या ads में ही चला जाएगा तो बाकी क्या चीक है तीसरा important factor जो कि most important है जिसके current से मैं Amazon Flipkart को मना कर रहा हूँ वो है आपका Amazon Flipkart, Mindra या कोई भी marketplace आपसे customer के data को share नहीं करता है यानि कि कोई भी customer ने आपके pen को order किया है आपके t-shirt को order किया आपको नहीं देगा यानि कि उसकी contact detail आपसे कभी नहीं share करेगा इससे नुकसान क्या आपका होगे देकर नुकसान नुकसान है future में अगर आपके पास उसकी contact details होती तो आप उसे email marketing करते आप उसे whatsapp marketing के थ्रो आप उसे message बेस से upsell or processel कर सकते थे भाई तुने मेरे दुकान से ही तुने मेरे online store से pen खरीद है अब तु क्या कर? अब मैंने एक और नया pen launch किया जो कि इससे बहुत superior quality गया है एक बढ़ ट्राई करके देख लिए आप से लोग क्रॉस सेल पॉसिबल है? बिलकुल नहीं पॉसिबल है Amazon Flipkart के साथ या कोई भी Marketplace के साथ यह सबसे बढ़ा मुझे disadvantage लगता है इन Marketplaces का ठीक है इसके तर अट लास्ट एक और important point मतलब जो मैंने जेनरली देखा है मैंने कोई भी ऐसा बंदा से नहीं देखा जो Amazon Flipkart से करोड़ों में सेल कर रहा हूँ या फिर वो एक बल्क में सेल कर रहा हूँ ठीक है यानि कि मैंने अब तक सबसे बड़ा मुझे advantage लगता है अपनी वेबसाइट से कितनी परसेंट सेल कर दो एक अगर आप एक अच्छी आप जब भी किसी वेबसाइट से अपने पन करीदा टीशट करीदा आप किसी को जाके क्या मोथते हैं यार मैंने अवह ज़्यादा अपने ही वेबसाइट से बेचो अपने ही गूगल और फेस्बुक पैडवर्डिसमेंट करो जो 30% आप किसको दे रहो 30% आप Amazon, Flipkart इन सब को Marketplaces को दे रहो अपने प्रोड़क्ट को टॉप पे दिखाने का लिस्टिंग करने का कमीशन्स का यार वही आप अगर Google और फेस्बुक पैडवर्डिसमेंट करोगे तो आपको उससे ज़्यादर रिटर्न मिलेगा ठीक है? यानि कि अगर आपका प्रोड़क्ट 1000 रुपे कहाई सीधा-सीधा 300 गे आसपास रुपे तो पौन खाजेगा Amazon खाजेगा और उसके बाद आपको देगा अब उसमें भी आपो सारी चीजों का देखना है लौजिस्टिक्टिक्स लिखना है उसके बाद आपको पिमेंड देखना है आपो मैनुफेक्ट्रिंग बस देखनी है सारी चीजज देखनी है कैसे पॉसिबल है? पॉसिबल नहीं है और उसमें अगर दो-तिन लोगों का अगर आडियो पा जाये तो समझे लू लंकाई लंग जी तो हमेशा बोलता हूं Facebook और Google पर फोकस करो Google से यार मनलब आज के टाइम में Facebook Advertisement सबसे बेस्ट है Facebook से e-commerce के दुन्या भर की दुन्या से निकाल रही है तो Facebook Badvertisement ड्रन करो Google Badvertisement ड्रन करो दूसरा Shopify पर वेबसाइट में आओ यार Shopify सबसे बेस्ट है Shopify वोकोमर्स कहीं लोग कहते हैं Shopify पर वेबसाइट में वोकोमर्स मेरी पहली जो पसंद हो है Shopify लेकिन कहीं लोग कहते हैं सर मेरे पास अभी बजेट कम है तो मैं Shopify पर नहीं जा सकता है तो फिर वोकोमर्स पर जाओ वोकोमर्स पर अपना स्टोर बना दू ठीक है लेकिन स्टार्ट तो गरो अगर अब भी स्टार्ट ने करोगे कब करोगे जब सारी जनता करने लगजेगी बेस्ट टाइम है इस फ़र कोई भी वेबसाइट बनाओ Shopify बनाओ कुछ भी करो ठीक है और उस पर टारक लिक एड़ सेल करने लगते हो एक पर देखो तो सही क्या आपका प्रोड़क्त वाकई में बिकने वाला है या नहीं कई लोग मेरे से आकर फूशते हैं सर मेरा ये पैन ओफलाइन में बहुत अच्छा बिक रहे हैं क्या ओनलाइन में भी अच्छा बिकेगा इसके ओनलाइन में आप क्या सेल एक्सपेक्ट कर रहे हो मैं कहुगा यार मैं जोती सीजों नहीं तेरा ओफलाइन में अच्छा बिकता है ओनलाइन में भी लोग ले इ कि ये जरूरी नहीं है, ध्यान रटना जीकि बहुत से लोगों से मैं मिलता हूँ सर, मेरा तो ये पैन सबसे बेस्ट है मैं तो इसे ही ओनलाइन बेचूँगा, मैं कहूँगा यार ये आपको लगता है, कस्टमर को ओनलाइन इबर देखो तो सही, क्योंकि ओफलाइन में हो सकता है आप ये 20 उर्पेगा बेचो बट यही पैन आप ओनलाइन में 20 उर्पेगा नहीं बेच सकते भाई आपको बहुत सारी चीज़ होगा देखना है आपको बेसिकली ये देखना है प्रॉपर आपको डीसेंट मार्जीन रखना पड़ेगा पीमेंट मैं कहता हूँ या कोई भी प्रॉड़क बेचो बट मिनिममम कोशिश करना 600-700 रुपे के आसपा से हो इससे कम वाला प्रॉड़क्ट मैं प्रैफर नहीं करता हूँ चिक है क्योंकि यार देखो 600-700 जे कम का प्रॉड़क्ट है पहली बात मार्जीन उनमें बहुत कम होगा औ और उसमें आपको पेमेंट गेटपे फीज शिपिंग फीज और वहीं वहीं आटियो लगजे तो आप ऐसी लॉस में चले जहोंगे तो इसलिए कोशिश करो 600-700 रुपे का डीसेंट प्राइज रखो और मिनिमाव 30-40 परसेंट तो मार्चिन रखो ही रखो आफ्टर क्यों हो सकता है और आपको कोछ पसंद आये हो सकता है आपको आपको किसे में म blend कर न आपकोणेल्प मां वेबसाइट बनाओ मुझे एड़ोडिसमें में हेल्प चीजों आप मेरे से पंटेक्ट कर सकते हों आज के लिए फिलालम इतरे ही रखते हैं